आप सभी को पता ही है कि कुछ चाइनीज है बंद हो गया है ऐसे में जो इंडियन गोर्मेंट है वो एक बड़े ही कमाल का नया प्रोजेक्ट ले गया है जिसके अंदर आप पार्टिस्पेट कर सकते हैं जीत सकते हैं 20 लाख उपए तक की प्राइस तो चलिए बात करते हैं य क्या है कैसे हम इसके अंदर पार्टिस्पेट कर सकते हैं कैसे हमें जो प्राइस मिलेगा क्या है इलिजिबिल्टी क्राइटेरिया है जी हाँ आप सभी को पता चली चुगा हुगा आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आतम निर्बर बारत एप इनोवेशन किस से प्राइस जीत सकते हैं क्या क्या क्राइटेरिया है किन किन कैटेगरी के अंदर आपको अप्लिकेशन बनाना है कैसे आपको पार्टिस्पेट करना है इन सारी चीजों के बारे में बात करने इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों मैं हर इंदर बढ़ी आप सभी का स्व को 4 जुलाई को लोंच हुआ है इसके अंदर आपको पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे महिंग बात यह है कि आपको इंडियन सिटीजन सिप होनी चाहिए जो हमारे सब के पास है तो आप इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं कोई भी जो स्टार्ट अप है या फिर इंडिवीजुल है वह भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्या-क्राइटेरिय है क्या-क्या कैटेग्री एंड कैसे आपको अपलिकेशन जो है वह डौलक करना उन सारी चीजों के बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले मैं बता दू कि इनके आठ गेटेग्री के अंदर डिवाइड किया गया अप्लिकेशन को जो फर्स्ट केटेग्री हमारे पास निकल के आती है ओफिस प्रोडेक्टिविटी एंड वर्क फॉर्म होम दूसरी जो केटेग्री आती है वो आती है शोचल नेटवरकिंग तीसरी केटेग्री ए- पानुचर कैटेग्री है Jed & Wellness सिक्ठ गेटेग्री जो आती है बिजनेस इंक्लूडिंग एडगरी टैक और फाइंटाक्य सवंथ जो सात्वी कैटेग्री आती है वो ण्यूज एंड ही न्यूज़िश के आंधर जू ह〜 गे models की सिस इन कैटेग्री के लेते हैं तो इसकी जो एंट्री की जो लास्ट डेट है वो है 18 जुलाई 2020 शाम को सारे पांच बजे तक और जो है फिर इसकी screening and entry received जो है वो 20 से 24 जुलाई तक जो है screening and entry receiving round होगा इसके बाद में जो है evaluation by jury जो है वो round होगा 27 जुलाई से 3 अगस्त तक और जो साथ अगस्त 2020 पोइन का जो final winners जो है उनके नाम अनांस किया जाएगा तो इसके अंदर participate करने के बाद जो है basically दो stage के अंदर इसे divide किया गया है screening and eligible entries second जो है innovation by jury with actual demo यानि आपको actual demo के साथ जो है प्रिजेंट करना होगा उसके अंदर jury है जो judges है उनका decision होगा वो आपको 7 अगस्त को जो है winner announce किया जाएगा इसके अलावाज जो है इतना सब कुछ है अपना application development कर रहे हैं यह साथी सीज़ कर रहे तो इसके अंदर कुछ rewards भी है जो आपको मिल सकते हैं इसके अंदर यदि हम बात करें तो first price होगा वो होगा 20 लाक यानि 20 लेक्स का second price 15 लाक 15 लेक्स का third price जो है 10 लाक यानि 10 लेक्स का each categories के अंदर सभी categories के अंदर इतना ही नहीं जो सब categories हैं उनके अंदर भी first price 5 लाक रुपए यानि 5 लाक का second price 3 लाक रुपए यानि 3 लाक का और third price 2 लाक रुपए यानि 2 लाक रुपए का इसके अंदर होने बाला participate करने के लिए आपको जो है my government my gov.in के उपर जाना है वहाँ पर आप जाके अपना रेजिस्टर करके participate कर सकते हैं Digital India आत्म निर्बर भारत एप innovation challenge के अंदर जाके आप जो है वहाँ पर रेजिस्टर कर सकते हैं तो फटाफट से आज ही और आप अपना app develop करके फटाफट से यहाँ पर entry submit कीजिए आप जो है 18 जुलाई से पहले पहले और हम कामना करते हैं कि आप ही भी नरो अच्छ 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 अप्लिकेशन लेके आए और let's be together and beat the china उमीद करता हूँ वीडियो आपको informative लगा होगा आपको सारी information जो required थी वो आपको यहाँ पर मिल चुकी होगी तो आप इस वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए नीचे देगे red button को press करके और पास में आने आले notification को on कर दीजिए इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो की share कीजिए क्योंकि जो developer है उन तक ये बात पहुंच पाए और वो भी participate कर पाए हो सकता है आप आपके परिवार से आपके गली महुले गाउं से आपके जिले से आपके state से कोई ना कोई winner हो तो फटा-फट से इस वीडियो को share कीजिए गा उमेद करता हूँ वीडियो आपको पसंदा है ओक है तो